So hey guys, welcome back, this is Amrit and you are watching Dhamaka study. तो इस वीडियो के लिए मैंने कम्युनिटी पोल किया था जिसमें 80% से अबव स्टूडेंट्स ये चाह रहे थे कि हम मैथमेटिक्स के क्वेश्चन सॉल्यूशन पर वीडियो बनाएं। तो गाइस आ गया हूँ ये वीडियो लेके। इस वीडियो में मैं आपके लिए 10 सेलेक्टेड क्वेश्चन लाया हूँ जिसमें 5 क्लास 6 के लिए है, 5 क्लास 9 के लिए है। अगर आप क्लास 6 के हैं तो अगर आप क्लास पाँच पाँच क्वेश्चन अगर सही कर देते हैं, यानी कि 10 क्वेश्चन में अगर आप 5 क्वेश्चन सही कर देते हैं तब आपकी प्रिपरेशन अच्छी है। और अगर आप 9 में हैं तो भैया आपको कम से कम 9 क्वेश्चन, 8 क्वेश्चन तो मिनिमम सही करना पड़ेगा। उससे कम करते हैं तो कोई बात नहीं भाई, चिंता मत कीजिए, प्रिपरेशन को आगे कीजिए, प्रिपरेशन को और अच्छे कीजिए, आपका और क्वेश्चन सही होगा। ठीक है गाइस, तो चलिए बिना देर किए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो ये है कि मतलब क्वेश्चन तो चूँकि इंग्लिश में है बट सबका हिंदी में आपको समझा दूंगा। बोला है कोई एक आदमी है, मतलब एक आदमी six six thousand two hundred rupees में एक ओल्ड मतलब पुराना म्यूजिक सिस्टम खरीद रहा है, ठीक है, और मतलब दो सौ रुपये उस पर लगा रहा है रिपेयरिंग के लिए। अब भाई मान लीजिए जाहिर सी बात है पुराना है तो भाई तो हो सकता है थोड़ा बहुत रिपेयर का ज़रूरत हो, ठीक है ना। और ये सब करके उसको छः हज़ार आठ सौ पचास रुपये six thousand eight hundred fifty rupees में सोल्ड कर दे रहा है, ठीक ना। अब बोला है फ्रॉम the given option, अब बता रहा पूछ रहा है कि क्या मतलब उसको प्रॉफिट और लॉस कितने का हुआ, ठीक है ना, प्रॉफिट लॉस के बारे में पूछ रहा है, आप समझिएगा। देखिए सबसे पहले तो आप ये देखिए खरीदा कितने में है, तो जनरल सी बात है 6200 में क्या किया है, बाई किया है, ठीक ना। अब बाई करने के बाद उस पर अपना कितना पैसा लगाया है, तो भाई जाहिर सी बात है 200 रुपया लगाया है, ठीक है ना। तो ये भी हमेशा याद रखिएगा, जो भी आपका एक्स्ट्रा चार्जेस होता है, भले मान लीजिए उसको घर तक लाने में हुआ हो या फिर मान लीजिए उसको रिपेयर कराने में पैसा खर्च हुआ हो, कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज वो सब क्या होता है, वो सब हमेशा कॉस्ट प्राइस यानी कि जितने में ख़रीदा है उस पर जुड़ जाता है, ठीक है ना। तो देखिए ज़रा समझिएगा, तो यहाँ पर हम 6200 में क्या किया है, परचेस किया है, ठीक है ना, और 200 और भी तो लगाया है ना, ये 200 भी तो भाई उसी के पॉकेट से लगा है। अब ऐसा थोड़े ना है कि जो बेच रहा है वो उसको 200 दे रहा है, ऐसा तो है नहीं भाई। तो टोटल टोटल हमारा कितना कॉस्ट प्राइस हो गया, मतलब टोटल कितने का खरीदा है, तो देखिए 6200 प्लस 200 यानी कि इसका जो सीपी हो गया, इसका सीपी कितना हो गया 6400 रुपीज़, ठीक है ना। इसका सीपी हो गया 6400। अब हम कह रहे हैं अगर 6400 में ख़रीदा है और 6850 रुपीज़ में बेचा है तो प्रॉफिट बताइए। तो यहाँ प्रॉफिट ही ना होगा। आप ज़रा बहुत एक बहुत एक सिंपल एग्जांपल समझिए। मान लीजिए आप दुकान पे जा रहे हैं, ठीक है ना, आप कोई पेप्सी खरीदें चालीस रुपये में, ठीक है, और आप किसी को पचास रुपये में बेच दिए, तो आपको फ़ायदा हुआ कि नहीं हुआ, दस रुपये का फ़ायदा हुआ ना। तो वहाँ यही सिस्टम यहाँ भी हो रहा है। देखिए 6400 रुपीज़ में कहिए तो ख़रीद रहा है, ठीक है ना, और 6850 में बेच रहा है, तो यहाँ माइनस कर देंगे 6850 में से 6400 को, तो कितना आएगा 450 रुपीज़ का उसको क्या हो रहा है, उस बंदे को प्रॉफिट हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे प्रॉफिट ऑफ कितना रुपीज़ 450, ठीक है। तो ये था पहला क्वेश्चन। अब मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
देखिए गाइस, ये वाला जो क्वेश्चन है ये इंपॉर्टेंट है, ऐसे क्वेश्चन हर बार पूछे जाते हैं। देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है the perimeter of a triangle is 18 centimetre. अब आपको ट्रायंगल से तो आप परिचित ही होंगे भाई, जैसे थ्री लाइन से बाउंडेड जो फिगर होता है उसको ट्रायंगल बोलते हैं, ठीक है। बोला है अगर उनकी साइड के बीच में जो रेशियो होता है, अब मान लीजिए बोला है कि मान लीजिए उनकी साइड कुछ भी हो सकती है, हमको साइड नहीं पता है, ठीक ना, लेकिन साइड के बीच में रेशियो कितने का है, three is to two is to one का रेशियो है, ठीक है, उनके साइड के बीच का रेशियो। अब बोल रहा है length of the greatest side बताइए, ठीक है ना। अब बात समझिएगा, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा ईजी है। देखिए जैसे बहुत लोग इस क्वेश्चन को दो तरीके से, क्वेश्चन दो तरीके से लग सकता है। देखिए बहुत लोग इसी क्वेश्चन को इक्वेशन बना के लगाते हैं, ठीक है ना, बट अगर आपको इक्वेशन बना के लगाना है तो आप लगा सकते हैं। कैसे लगेगा मैं आपको एक हिंट दे दे रहा हूँ। यहाँ पे जो साइड्स हैं उसमें एक साइड को थ्री एक्स मानेंगे, एक को टू एक्स और एक को एक्स मान लेंगे, फिर वन एक्स मान लेंगे, ठीक है। और तीनों को जोड़ेंगे क्योंकि पेरीमीटर में जुड़ता है, और उसको 18 के इक्वल दिखा देंगे और एक्स की वैल्यू पा जाएंगे। बट मैं आपको ऐसा करने के लिए सजेस्ट नहीं करूंगा। अगर आप नाइन में हैं ऐसा करते हैं तब तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आप सिक्स में हैं तो अभी आप इक्वेशन से बहुत ज़्यादा परिचित नहीं होंगे, इसीलिए मैं आपको इसको एक फॉर्मूले पर करने के लिए कहूँगा। तो एक सेकेंड मैं दूसरी स्लाइड पर चलता हूँ, उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, इसको, इस क्वेश्चन को हम लोग अंडरस्टैंड करते हैं। देखिएगा ज़रा समझिए इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है। हमेशा आप एक फॉर्मूला याद रखिएगा, टोटल, देखिए ऐसे total into ratio by ratio sum. अब ये क्या है समझिए ज़रा। टोटल में जो आपको दिया हुआ है, जैसे यहाँ पे टोटल क्या दिया हुआ है, यहाँ पे टोटल हमारा दिया हुआ है पेरीमीटर, ठीक है ना। यहाँ टोटल क्या दिया हुआ है, पेरीमीटर, यहाँ पे टोटल हमारा पेरीमीटर दिया हुआ है, और रेशियो अपॉन रेशियो सम। अब घबराइए मत, मैं आपको समझाता हूँ। जैसे हमको रेशियो में क्या क्या दिया हुआ है, three is to two is to one. अब हम लोग को पता होना चाहिए कि लॉन्गेस्ट साइड कभी भी कौन सा होगा, जैसे हमारा three is to two is to one है, ठीक है, तो लॉन्गेस्ट साइड कभी भी ये थ्री वाला ही होगा ना। क्यों? क्योंकि भाई three is to two is to one, एक टू है और एक वन है, और ये जो थ्री है वो दोनों से बड़ा है, इसीलिए लॉन्गेस्ट साइड कभी भी क्या होगा, थ्री होगा। अब ज़रा समझिएगा, मैं आपको समझाता हूँ, एक सेकेंड रुक जाइए। जैसे इस फॉर्मूले को आपको कहीं नोट कर लेना है कि total into ratio by ratio sum, ठीक है ना। तो अब देखिए टोटल हमारे पास क्या है, एटीन है, पेरीमीटर कितना दिया हुआ है, एटीन दिया हुआ है, जनरल सी बात है। और रेशियो कितना है, हमको किसका निकालना है, ग्रेटेस्ट साइड का। और ग्रेटेस्ट साइड हमेशा कौन सा होगा, जो भाई सबसे अधिक रेशियो है। रेशियो सबसे अधिक कौन सा है, थ्री है, ठीक है। और रेशियो सम, रेशियो सम यानी क्या हो गया, three plus two plus one, हमेशा याद रखिएगा। रेशियो मुझे क्या दिया हुआ है, three is to two is to one दिया है ना, तो रेशियो सम भी यही होगा, इन तीनों का सम, इन तीनों का सम क्या हो जाएगा हमारा, रेशियो सम हो जाएगा, ठीक है ना। तो अब जरा समझिएगा, तो देखिए क्या हो जाएगा, मैं आपको एक मिनट में समझाता हूँ। देखिए मैं, देखिए फिर यहाँ पे क्या हो गया, जैसे हाँ अब देखिए एटीन इंटू थ्री बाई, अब three plus two plus one कितना होता है, three two six plus one, यहाँ पे हो गया हमारा सिक्स, ठीक है ना। Three plus two plus one, sorry three plus two plus one हमारा हो गया सिक्स, ठीक है। तो सिक्स ये हमारा थ्री बार में और थ्री इंटू थ्री हमारा कितना हो गया नाइन, यानी कि हमारा लॉन्गेस्ट साइड कितना हो जाएगा नाइन का। अब एक मिनट हम ऊपर की स्लाइड में चलते हैं। देखिए हमारा लॉन्गेस्ट साइड यहाँ पे नाइन, लेकिन एक बात ध्यान दीजिएगा, दो ऑप्शन आया है। अब ऑप्शन आते हैं मैं आपको जल्दबाजी नहीं करना है। यहाँ पे देखिए हमको सेंटीमीटर में दिया हुआ है और यहाँ पे देखिए यहाँ पे हमको मीटर में दिया हुआ है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि यूनिट सेम होना चाहिए। जैसे यहाँ पे सेंटीमीटर है तो अब यहाँ किलोमीटर से मीटर थोड़े ना कर देंगे, हमेशा क्या होगा सेंटीमीटर वाला ही होगा। इसीलिए the right answer will be third. आप देखिए अब इसको दो तरीके से बोल कर सकते हैं, मैं आपको बताया हूँ। अब अगर आप three x plus two x plus x is equal to eighteen मानेंगे तो भी बहुत सिंपल से हो जाएगा, ठीक है। बट मैंने आपको, मुझे लगा कि आपको हो सकता है इक्वेशन आता हो। अगर आप नाइन क्लास में हैं तो आप इक्वेशन से ही लगाइएगा, जो कि अच्छी बात है। अगर सिक्स में है तो ये फॉर्मूला याद रखिएगा। फॉर्मूला क्या था हमारा, total into ratio by ratio sum, और इससे हमारा कोई भी निकल जाएगा। मान लीजिए अगर हमारे स्मॉलेस्ट साइड का पूछा था तो उस केस में हम वन को वहाँ पर लगाते हैं, तो टोटल एटीन इंटू रेशियो हमारा कितना था वन अपॉन रेशियो सम सिक्स, तो हम जब का, मतलब काटते तो हमारा थ्री आंसर आ जाता, ठीक ना। तो ऐसे ये क्वेश्चन सॉल्यूशन होता है इस, इस टाइप के क्वेश्चन का, ठीक है। तो अब हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन एकदम भौकाली टाइप है भाई, मस्त है। अब इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है समझिएगा। बोल रहा है एक्स प्लस, यानी कि x plus one upon x, one upon x is equal to five, यानी इतना क्या है फाइव के इक्वल है, ठीक है ना। X plus one upon x is equal to five, then find the value of x square plus one upon x square. अब एक सेकंड हम इसको सॉल्व करने के लिए नीचे चलते हैं, मैं आपको अच्छे से समझाता हूँ। देखिए जरा समझिएगा, क्योंकि ये वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अभी आप जब आगे आएंगे तो ये वाला क्वेश्चन आपको मिलेंगे। देखिए जो जो कहा है सिंपली उसको उसको लिख दीजिए। X plus one by x is equal to क्या दिया हुआ है हमारा फाइव दिया हुआ है, ठीक है। और x square plus one upon x square पूछ रहा है। अच्छा अगर आपको ए प्लस बी का होल स्क्वायर पता हो तो देखिए क्या होता है, जब हम ए प्लस बी का होल स्क्वायर निकालते हैं तो हमारा क्या होता है, जाहिर सी बात है भाई अगर आप क्लास नाइन में होंगे तो आपको पता होना चाहिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर हमेशा होता है A square plus B square plus two A B. वैसे ही हमसे क्या यहाँ पे पूछा है x square plus one upon x square, तो हमको दिमाग में होना चाहिए क्या लगा रहा है, यहाँ पे स्क्वायर लगा रहा है और यहाँ पे स्क्वायर लगा रहा है, यानी कि अगर हम इस टोटल का स्क्वायर लगा दें, एक सेकेंड मैं आपको बताता हूँ, देखिए ज़रा समझिएगा बात को। देखिए क्या कह रहा है, अगर हम मान लीजिए हमको क्या बोला है x plus one upon x is equal to five है ना, ठीक है। तो अगर हम इधर का स्क्वायर निकाल दें तो भाई जनरल सी बात है, अगर एक और का स्क्वायर निकालना है तो दूसरे और का भी स्क्वायर निकालना पड़ेगा, तो इधर का भी हम क्या निकाल देंगे, स्क्वायर निकाल देंगे, ठीक है। अब देखिएगा, अब यहाँ पे हम इसको ए मान लीजिए, इसको बी मान लीजिए, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, जनरल सी बात है, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, इसका होल स्क्वायर होगा हमारा ए स्क्वायर यानी कि एक्स स्क्वायर प्लस बी हमारा क्या है वन अपॉन एक्स यानी वन अपॉन एक्स स्क्वायर, और अब प्लस टू ए बी यानी कि प्लस टू इंटू एक्स, क्योंकि भाई ये हमारा ए है, ये हमारा बी है, यानी कि into x into one upon x, मैं यहाँ कर ही देता हूँ, नहीं तो आप कंफ्यूज होंगे, ठीक है, इंटू एक्स और इंटू वन अपॉन एक्स, ठीक है ना। तो एक्स से एक्स कट जाएगा तो क्या हो जाएगा x square plus one upon x square plus two, ठीक है ना। इधर हमारा हो जाएगा एक्स स्क्वायर, देखिए मैं लिखता हूँ x square plus one upon x square plus two. अब देखिए अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हमारा फाइव का भी स्क्वायर निकलेगा, क्यों भाई, क्योंकि अगर एक और का स्क्वायर निकालना है तो दूसरों के भाई दूसरे और के लिए नाइंसाफी हो जाएगा भाई, अगर आप एक का निकाल देंगे दूसरे का नहीं निकालेंगे तो फिर प्रॉब्लम है। तो इधर हमारा क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब देखिए अब हमसे क्या पूछा है, इसका वैल्यू पूछा है x square plus one upon x square, तो आपको पता होगा ये यहाँ पर क्या कर रहा है, यहाँ पर प्लस में है, तो उधर जाके क्या होगा, तो फिर बहुत सिंपली ये टू क्या हो जाएगा, इधर ट्रांसफॉर्म मतलब ट्रांसफॉर्म हो जाएगा, ठीक है, इधर चला जाएगा और इधर जाके माइनस हो जाएगा। तो ट्वेंटी फाइव में से टू घटेगा तो कितना होगा ट्वेंटी थ्री, यानी कि x square plus one by x square की वैल्यू कितनी आएगी ट्वेंटी थ्री। तो देखिए यहाँ पे हमारा ऑप्शन आया हुआ है, तो हम जनरली क्या करेंगे, इसको हम ट्रिक कर देंगे, ठीक है ना। तो ऐसे ही निकलता है। देखिए हम बहुत लोग पूछते हैं भैया पता कैसे चले कि स्क्वायर निकालेंगे, क्यों नहीं पता चलेगा भाई, जब x plus one upon x की वैल्यू इतनी दी हुई है, यहाँ पे जब स्क्वायर बोला है x square plus one upon x square, तो भाई कौन बेवकूफ़ है जिसको नहीं पता चल जाएगा कि स्क्वायर निकालेंगे तभी हमारा काम बनेगा। अब स्क्वायर बोला है तो आप क्यूब निकालेंगे तो आपका काम नहीं ना बनेगा, स्क्वायर बोला है तो आपको स्क्वायर ही निकालना पड़ेगा। तो हम एक और का स्क्वायर निकाल देंगे तो हमको इधर का भी स्क्वायर निकालना पड़ेगा। इसको आप जैसे जैसे बताएं वैसे वैसे फॉलो करके आप आंसर ला सकते हैं। तो अब हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए ये वाला क्वेश्चन भी हमारा बहुत अच्छा है, क्या बोला है जरा समझिए। बोला है दो नंबर्स हैं, देयर आर टू नंबर्स जो कि फोर इज टू फाइव के रेशियो में है। दो नंबर और वो कितने के रेशियो में है, फोर इज टू फाइव के। And the sum of numbers, यानी कि जब उन दोनों को जोड़ दिया जा रहा है तो कितना हो जा रहा है, नाइन्टी हो जा रहा है, ठीक है ना। एक मिनट, हाँ नाइन्टी हो जा रहा है, ठीक है। जब उन दोनों नंबर को जोड़ दिया जा रहा है तो नाइन्टी हो जा रहा है। अब बोल रहा है तो उनके बीच का एब्सोल्यूट डिफरेंस बताइए, ठीक ना। अब जरा समझिएगा, हमको यहाँ पर रियल वैल्यू नहीं पता है, हमको बस ये पता है कि हाँ वो फोर इज टू फाइव में है, ठीक है ना, यानी कि उनका रेशियो कितना है, फोर इज टू फाइव का है। हमको नंबर्स नहीं पता है कि नम, हमको नंबर पता ही नहीं है नंबर क्या होगा। हो सकता है एक बीस हो तो एक साठ हो, मैं सॉरी एक बीस हो तो एक सत्तर हो, क्योंकि दोनों को जोड़ने के बाद कितना आ रहा है, नब्बे आ रहा है। हो सकता है एक अस्सी हो तो एक दस हो, हो सकता है एक एटी सेवन हो तो एक थ्री हो, मतलब हमको नंबर नहीं पता है। तो अब देखिए अब करेंगे क्या ऐसे केस में, ऐसे केस में हम नंबर को क्या करते हैं, लेट करते हैं। तो देखिए हमको सबसे पहले हमको क्या दिया हुआ है ये समझते हैं। देखिए यहाँ पर हमको बोला हुआ है, सबसे पहली बात हमको क्या बताया हुआ है, नोट करते हैं।
हमको बोला है कि फोर इस टू फाइव में, हमको सबसे पहली बात बोला है कि जो नंबर है वो फोर इस टू फाइव के रेशियो में है, तो हम दोनों नंबर को लेट करेंगे। एक को एज्यूम कर लेते हैं फोर एक्स जनरली, एक को एज्यूम कर लेते हैं क्या फाइव एक्स, ठीक है ना। बहुत ईजी है, कोई टिपिकल नहीं है। एक को हमने एज्यूम किया फोर एक्स, एक को एज्यूम किया फाइव एक्स, ठीक है। अब देखिए, अब बस क्वेश्चन को फॉलो करते जाइए। अब क्वेश्चन में बोला हुआ है कि दोनों नंबर को जोड़ दिया गया है, जरा समझिएगा। अब दोनों नंबर को जोड़ा गया है तो हमारा हमारे नंबर कौन कौन से हैं, फोर एक्स और फाइव एक्स, यानी कि four x plus five x बोला है ना कि दोनों नंबर को जोड़ दिया गया है। और जोड़ने के बाद कितना आ रहा है, नाइन्टी आ रहा है। क्वेश्चन में साफ बोला गया है कि दोनों नंबर को जोड़ के नाइन्टी आ रहा है। अब four x plus five x कितना होता है, नाइन एक्स होता है। जनरल सी बात है, तो nine x is equal to क्या हो जाएगा, नाइन्टी। अब एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, चूंकि नाइन यहाँ पे मल्टीप्लाई हुआ है तो यहाँ जाके क्या होगा, नाइन डिवाइड हो जाएगा, तो हमारा क्या आ जाएगा, x is equal to ten आ जाएगा। अब समझिएगा, अभी हमारा पूरा क्वेश्चन सॉल्व नहीं हुआ है गाइस, अभी क्वेश्चन सॉल्व नहीं हुआ। देखिए क्या बोला था हमने, नंबर क्या क्या माना था, एक फोर एक्स और एक फाइव एक्स, तो हमारा एक्स की वैल्यू कितना आ गया है, टेन आ गया है। एक्स की वैल्यू हमारा कितना गया है, टेन आ गया है, ठीक है। तो हम यहाँ पे इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो फोर इंटू एक्स मतलब एक्स की वैल्यू टेन, तो फोर इंटू टेन, दूसरे में फाइव इंटू एक्स यानी फाइव इंटू टेन, यानी एक हमारा नंबर चालीस है तो एक नंबर हमारा कितना है, पचास है। अब समझिएगा, अब हमसे इतना ही नहीं बोला, हमसे बोला डिफरेंस निकालिए। हमारा एक नंबर चालीस मिला कि नहीं मिला, एक पचास मिला कि नहीं मिला, तो इनके बीच में डिफरेंस कितने का है, टेन का डिफरेंस है। आप फिफ्टी में से फोर्टी को घटा के जान भी सकते हैं, ठीक है। तो आइए ज़रा चेक करते हैं कि आंसर आया भाई कि नहीं आया। तो देखिए यहाँ पे टेन आया भी हुआ है, ठीक है। यहाँ पर हमारा कितना है, यहाँ पे टेन हमारा आंसर आया भी हुआ है। तो हम इसको क्या कर देंगे, क्लिक कर देंगे, तो ये हमारा हो जाएगा, ठीक है। अब मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये वाला क्वेश्चन बहुत गजब का है, ठीक है ना, बट लोग इसको देख के कंफ्यूज जाते हैं, लेकिन आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अब कैसे नहीं होना है समझिएगा। बोला है थ्री इक्वल क्यूब है। अब आपको क्यूब की विशेषता पता होनी चाहिए। क्यूब मतलब कि जिसका लेंथ, ब्रेथ और हाइट क्या हो, तीनों बिल्कुल इक्वल हो। अब क्यूब का एक अच्छा एग्जांपल, अच्छा एग्जांपल आप देखते होंगे जब हम जो डाइस से खेलते हैं, जो लूडो गोटी नहीं होता है, तो जिसमें जो डाइस से खेलते हैं जिसमें वन टू थ्री फोर लिखा होता है, वो एक क्यूब है, ठीक है ना, वो क्या है, क्यूब है, ठीक है। अब देखिए बोला है तीन क्यूब हैं जिनको बोला है प्लेस किया गया है एडजेसेंटली इन अ रो, मतलब लेट सपोज कि ये एक क्यूब है, ठीक है, तो इसको फिर इससे सटा के दूसरे वाले को, मान लीजिए एक ये क्यूब, एक ये क्यूब और एक तीसरा क्यूब, यानी बिल्कुल क्या किया हो, उनको एक लाइन में क्या किया गया है, एडजेसेंटली सटा के रखा गया हो, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है देखिए समझिएगा, एक सेकंड, चलिए फिर बोला है उनको रखा गया है, ठीक है। अब बोला है find the ratio of the total surface area of new cuboid to that the sum of the total surface area of the three cuboids, three cubes, ठीक है। तो अब देखिए इसमें आपको घबराना नहीं है, हम चलते हैं पहले नेक्स्ट स्लाइड पे, फिर समझते हैं इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन में कुछ नहीं है, ठीक है, बस क्वेश्चन में बोल क्या रहा है, आपको अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। बोला है जैसे देखिए मान लीजिए क्यूब नंबर ए, ठीक है, क्यूब नंबर ए ये है, ठीक है ना। अब बोला है इसी से सटा के कोई क्यूब बी रख दिया गया, ठीक है ना। ये क्यूब मतलब हमको इसका टू डी शेप ही दिख पाएगा, ये मेन थ्री डी शेप होता है, ठीक है। और एक और क्यूब आ गया किसका, सी का, ठीक है। अब समझिएगा, अब लेट सपोज हमको तो पता नहीं है भाई कि इसकी साइड कितने की है, लेकिन इस क्वेश्चन में लेट सपोज हम मान लेते हैं कि इसकी साइड कितने की होगी, दो यानी कि दो सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर की होगी। अब मुझे आप एक बात बताइएगा, बहुत ईजी क्वेश्चन पूछूंगा। जैसे मान लीजिए आपके घर में एक रूम है, ठीक है ना, आपके घर में एक रूम होगा, हो सकता है उस रूम से सटा हुआ एक रूम हो, ठीक है। मान लीजिए ये ए वाला रूम आपका है, ठीक है ना, और बी वाला रूम हो सकता है किचन रूम हो, ठीक है। जस्ट सपोज हो सकता है ये आंटी का रूम आपके, चाहे आपकी दादी का रूम हो, ठीक है। ये आपका रूम, ये आपकी दादी का रूम और एक किचन, ठीक है ना। बिल्कुल एक ही क्या है, बिल्कुल एक ही लेंथ का है, मतलब बिल्कुल बराबर बराबर क्या है लेंथ के हैं सब वो सब रूम, ठीक है ना। हो सकता है भाई बहुत लोग के घर में जो रूम होते हैं वो बराबर बराबर होते हैं, ठीक है। तो जस्ट सपोज, और उन तीनों रूम के बीच में जो सेपरेशन ये वॉल है, जस्ट सपोज मानिएगा, देखिए जो सेपरेशन ये जो वॉल है ये वाली, मान लीजिए कि इस वॉल को हटा दिया गया, इन दोनों वॉल को क्या किया गया, हटा दिया गया। तो मुझे एक बात बताइए क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, थोड़ा सोचिए, दिमाग लगाइए। आपके रूम की चौड़ाई ऐसा तो है नहीं, मान लीजिए हमने दो सेंटीमीटर चौड़ाई मानी है तो दो सेंटीमीटर से चौड़ाई अब पाँच सेंटीमीटर तो हो नहीं जाएगी भाई, चौड़ाई जितना था उतना ही रहेगा, ठीक है। हाइट भी जितना था भाई, अब रूम, रूम का भले बीच का सेपरेशन हट गया तो हाइट भी तो भाई उतना ही रहेगा। इम्पैक्ट क्या पड़ेगा, याद रखिएगा, इम्पैक्ट आपके लेंथ पर पड़ेगा, समझिएगा। अब पहले आपके एक रूम की लंबाई दो थी, दूसरे की दो थी, तीसरे की क्या थी, दो थी। अब जब सेपरेशन हट गया तो मिल के लेंथ क्या हो गया, छः। लेंथ क्या हो गया, समझिएगा, लेंथ छः हो गया, ब्रेथ दो ही रह जाएगा और हाइट दो ही रह जाएगा। हमेशा ये बात ज़िंदगी भर मेरी याद रखिएगा, कभी भी जब क्यूब्स को एक साथ रखा जाता है, एडजेसेंटली प्लेस किया जाता है एक रो में, तो हमेशा लेंथ पर इम्पैक्ट पड़ता है, ठीक है ना। हमेशा किस पर इम्पैक्ट पड़ता है, लेंथ पर। बहुत ज़्यादा स्टूडेंट कन्फ्यूजन में सब जोड़ देते हैं, उनको लगता है हाइट भी जुड़ जाएगा, भाग हाइट थोड़े ना जुड़ेगा। अब मैं आपको रूम का एग्जाम्पल दिया हूँ, ऐसा हुआ है क्या कि आपका रूम दो सेंटीमीटर का था, फड़ाक दे पाँच सेंटीमीटर का हो गया है। हाइट और ब्रेथ दोनों इक्वल रहता है, जुड़ता हमेशा क्या है, हमेशा बस जुड़ता है लेंथ है, ठीक है। तो अब समझिए, इतना समझ में आ गया, समझिए क्वेश्चन हो गया हमारा। देखिए हमारा जो न्यू क्यूबॉइड बना उसका लेंथ कितना आ गया, बहुत सिंपल, उसका लेंथ हमारा कितना हो गया, छः हो गया, ठीक है ना। और जो हमारा ब्रेथ है वो कितना है, दो है, हाइट कितना है, दो है। अब देखिए मैंने आपको अभी क्या बताया, अभी मैंने आपको बताया कि ये बस हमने एज्यूम किया है, ठीक है ना, क्योंकि भाई हमको पता नहीं है भाई कि हो सकता है आप दो के जगह तीन भी एज्यूम कर सकते हैं, तीन के चार एज्यूम कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बट हमने यहाँ क्या एज्यूम किया है कि वो जो क्यूब था उसकी एक साइड क्या थी, सभी साइड क्या थी, दो दो थी, ठीक है ना। तो हमने दो एज्यूम किया है, आप चाहें तो आप कितना भी एज्यूम कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए अब आगे इसको सॉल्व कैसे करना है, देखिए अब देखिए जब अब क्या बोला है, टोटल सरफेस एरिया हम क्यूबॉइड का निकालेंगे, तो हम लोग को पता होना चाहिए टोटल सरफेस एरिया क्यूबॉइड का होता है। मैं फार्मूला लिख दे रहा हूँ, टू ब्रैकेट में L B plus B H और प्लस एल एच, ठीक है ना, L B plus B H plus L H, ठीक है। इस फार्मूले पे आप रख लेंगे, क्यों नहीं रख लेंगे भाई, एल हमको पता है, एल कितना है, छः है, बी हमको पता है, बी क्या है, दो है, समझिएगा। एल हमको पता है, बी हमको पता है, यहाँ पर बी हमको पता है दो है, एच दो है, यहाँ पे एल हमको पता है छः है और एच क्या है, छः दो है, ठीक है। और जब सबको हम जोड़ जाड़ लेंगे तो दो से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हमको टोटल सरफेस एरिया निकल जाएगा। बताइएगा total surface area of the cuboid निकलेगा कि नहीं निकलेगा, निकल जाएगा, ठीक है ना। Total surface area of the cuboid निकल गया। अब देखिए अब बोल रहा है total surface area of the cube, हमारे पास क्यूब कितने हैं, यही लोग फंसते हैं, A, cube A का सरफेस एरिया कितना होगा, याद रखिएगा total surface area of the cube का फॉर्मूला होता है सिक्स इंटू ए का स्क्वायर, ए मतलब साइड का स्क्वायर, ठीक है, सिक्स इंटू ए का स्क्वायर। तो एक क्यूब का कितना हो जाएगा सिक्स इंटू ए की जगह पे हम टू रखेंगे तो टू का स्क्वायर फोर, यानी एक क्यूब का हमारा कितना हो गया ट्वेंटी फोर, ठीक है ना। एक का ट्वेंटी फोर हो गया तो बी का भी ट्वेंटी फोर होगा, सी का भी ट्वेंटी फोर होगा, तो हम तीनों को ऐड कर लेंगे, याद करिएगा तीनों को ऐड कर लेंगे, twenty four plus twenty four plus twenty four, ठीक है ना। और इसको ऐड करने के बाद हम क्या करेंगे, रेशियो निकालेंगे। हम भाई देखिए जैसे मैं आपको बताता हूँ, जैसे मान लीजिए हम मैं आपको बता दिया total surface area of the cuboid क्या होगा, टू ब्रैकेट में L B plus B H plus L H रखेंगे, ठीक है ना। तो उससे जितना आंसर आएगा, उससे मान लीजिए कुछ आंसर आएगा, और उसके बाद अपॉन नीचे क्या हुआ है, नीचे आपसे क्या बोला है कि total surface area of cube, मतलब तीनों क्यूब को जोड़ना है, तो तीनों क्यूब को जोड़ेंगे तो एक का ट्वेंटी फोर आया, मैं दिखा दिया हूँ, तो तीनों का क्या आ जाएगा ट्वेंटी फोर, ठीक है ना। तो जब आप इसको सॉल्व करिएगा तो आप पाइएगा ऊपर कुछ ना कुछ आएगा ना टोटल सरफेस एरिया पे रख के जब रेशियो निकालेगा तो आप पाइएगा सेवन इस टू नाइन का ही हमेशा आएगा। मैं यहाँ पे टू को लेट किया था एक साइड, अरे भाई टू क्या, थ्री क्या, फोर क्या, फाइव क्या, आप कुछ भी लेट कर सकते हैं, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। तो उम्मीद करता हूँ ये वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट था, आपको समझ में आया होगा। अब हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब देखिए भाई ये वाला क्वेश्चन इजी है, इस क्वेश्चन को मैंने डायरेक्ट ही डायरेक्ट पेपर से लिया है, ठीक है ना, ये पेपर में आ चुका है किसी बार के, ठीक ना। अब बोल रहा है कि रेशियो निकालिए ट्वेंटी मिनट का एक घंटे से, यानी ट्वेंटी मिनट और एक घंटे का रेशियो निकालिए। अब बहुत लोग कंफ्यूज जाते हैं, बहुत लोग बोल देते हैं ट्वेंटी इस टू वन, क्योंकि ये वाला ट्वेंटी है और ये वाला वन है तो ट्वेंटी इस टू वन। नहीं भाई बेवकूफ़ हो क्या यार, अगर ऐसा कर रहे हो तो पक्का बेवकूफ़ हो। देखो एक मिनट में है और एक आवर में है, ठीक है ना। एक आवर में इसको हावर नहीं पढ़ते हैं, याद रखिएगा। इंग्लिश का एक और फैक्ट मैं आपको बता दूं, यहाँ पे एच साइलेंट होता है, चाहे वो अगर ऑनेस्टी हो, या ईमानदारी वाला होता है ना, तो ऑनेस्टी होता है ना भाई, तो वहाँ पे हॉनेस्टी नहीं होता है, वहाँ पे ऑनेस्टी होता है, ठीक है। बहुत लोग उसको हॉनेस्टी पढ़ते हैं, वो ऑनेस्टी होता है, और यहाँ पे हावर नहीं होता है, आवर होता है, ठीक ना। इसको प्रोफेशनल इंग्लिश में आवर पढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ पे एच साइलेंट होता है, ठीक है, वो अलग मैटर है। ये देखिए यहाँ पे मिनट में है और यहाँ पे ये वन आवर है, हम दोनों को एक में ही कन्वर्ट करेंगे। तो देखिए एक घंटे में कितना मिनट, सिक्सटी मिनट, ठीक है। तो अब क्या हो गया, ट्वेंटी मिनट का सिक्सटी मिनट से, तो रेशियो क्या होता है, ट्वेंटी अपॉन, रेशियो में हमेशा अपॉन में चल जाता है, वन आवर का सिक्सटी, ठीक है। तो कैरी आउट कर दीजिए, क्या आएगा, वन इस टू थ्री आएगा, ठीक है ना। तो रियल आंसर क्या होगा, ये वाला, ये वाला क्या होगा हमारा रियल आंसर, ठीक है। तो हमेशा हमेशा एक बात याद रखिएगा, हमेशा हर चीज़ को एक ही यूनिट में रखिए। मिनट है तो अगला भी मिनट, सेकंड है तो अगला भी सेकंड, या फिर आवर है तो अगला भी आवर, ठीक है। तो अब हम मूव करते हैं इसी के साथ अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। अब ये वाला क्वेश्चन ईजी है, बट इसके लिए मैं आपको थोड़ा प्रोबेबिलिटी के बारे में बताऊंगा। अब देखिए क्या बोल रहा है, बोला है dice is thrown, find the probability to getting a prime number. अब सबसे पहली बात तो डाइस क्या है, डाइस आप सभी को हो सकता है पता हो, जब आप लूडो वाला नहीं खेलते हैं, लूडो छक्का, तो उसमें जो इस पे one two three four five six लिखा होता है नंबर, उसी को बोलते हैं डाइस, ठीक है ना। आप आम भाषा में उसको छक्का बोलते हैं, ठीक है ना, ठीक है, तो उसको डाइस बोलते हैं जनरली। अब देखिए बोला है उसको फेंका गया, ठीक है। अब बोला है find the probability to getting a prime number. अब याद रखिएगा जो प्रोबेबिलिटी है, प्रोबेबिलिटी क्या है, तो मैं आपको थोड़ा प्रोबेबिलिटी के बारे में बताना चाहता हूँ दो सब। देखिए प्रोबेबिलिटी क्या है वो समझिएगा। प्रोबेबिलिटी मतलब कि मान लीजिए उम्मीद, ठीक है ना, प्रोबेबिलिटी मतलब उम्मीद। अब आप एक सिक्का उछालते हैं, ठीक है, अब सिक्का उछालने के बाद आपको क्या पता है टेल आएगा या हेड आएगा, ना आप जानते हैं ना हम जानते हैं। हाँ उम्मीद लगा सकते हैं कि हाँ भाई आधा चांस है टेल का, आधा चांस है हेड का। तो देखिए वहाँ कैसे होता है समझिएगा। वहाँ पर मान लीजिए अगर हमको टेल पाना हो तो पाना कितना है एक। जैसे सपोज हमने सिक्का उछाला, सपोज करिए, तो सिक्का में हम टेल चाहते हैं। क्या चाहते हैं हम? हम चाहते हैं कि टेल गिरे, ठीक है। तो टेल कितना है, या देखिए दो चीज़ है, एक तो हेड है और एक क्या है टेल है। तो टेल कितने बार आया है उस सिक्के में, टेल उस सिक्के में एक बार आया है, ठीक ना। अपॉन उस, उसमें टोटल कितने बार क्या क्या आ सकता है, तो एक हेड आएगा एक टेल आएगा, दो चीज़ आ सकता है, ठीक है। तो टेल एक बार आया है और मतलब टोटल कौन कौन से नंबर आ सकते हैं, दो, तो वन बाई टू क्या होती है, प्रोबेबिलिटी रहती है, ठीक है। अब यहाँ समझिएगा, यहाँ बोला है एक डाइस क्या किया गया, थ्रो किया गया, ठीक है ना। तो यहाँ पे समझिए, यहाँ पे प्राइम नंबर आने की क्या, क्या है संभावना है, क्या प्रोबेबिलिटी है। तो प्राइम नंबर भाई एक डाइस में कौन कौन से प्राइम नंबर होते हैं आपको पता होगा, एक तो टू होता है और एक तो थ्री होता है और एक क्या होता है फाइव होता है, ठीक है। यानी कि प्राइम नंबर कितने होते हैं, थ्री, यानी कि कितने आने की कितना, सबसे ऊपर तो थ्री लिख देंगे। क्यों थ्री लिख देंगे, क्योंकि थ्री लिखने का मतलब है कि कितने नंबर आ सकते हैं, यानी कि कितने बार वो आ सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल हेड टेल वाला समझिए, हेड टेल वाले में हमको टेल चाहिए था, तो टेल उसमें कितने बार आया था, तो एक बार आया था, तो हमने एक लिख दिया है और अपॉन में टोटल जितना है वो हम लिख देंगे। फिर समझाता हूँ, समझिएगा, कन्फ्यूजन नहीं रखना है दिमाग में। सबसे पहले तो ये कि जैसे हमको टू और थ्री और फाइव चाहिए, ठीक है ना। जैसे प्राइम नंबर क्या होता है, प्राइम नंबर हमको पता होगा, अगर आपको अगर बेसिक आपका क्लियर तो आपको पता होगा, जो वन से कटे और जो सेल्फ से कटे, उसके अलावा किसी से ना कटे। तो इस डाइस में टू थ्री और फाइव केवल तीन क्या है, प्राइम नंबर है। तो नंबर ऑफ प्राइम नंबर कितना है, एक दो और तीन है, ठीक है, तीन लिख दिए। और नीचे टोटल नंबर कितना है, टोटल नंबर हमारा कितना होता है, सिक्स होता है, one two three four five six, तो हम नीचे सिक्स लिख देंगे। तो प्रोबेबिलिटी हमारा कितने का निकल गया, वन बाई टू। तो हमको प्रोबेबिलिटी में बस एक फार्मूला लर्न होना चाहिए। फार्मूला क्या होता है कि जो हमको नंबर हमको लाना है, मतलब जो हमको नंबर पाना है वो कितने बार आया है और अपॉन टोटल नंबर कितना है, बस। अगर ये फार्मूला लर्न होगा तो आप प्रोबेबिलिटी को हलवा जैसे कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो अब हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये वाला क्वेश्चन समझिएगा, बोल रहा है कि find the volume of right circular cylinder. अरे बाप रे, अब राइट सर्कुलर सिलेंडर क्या है? अरे मतलब सिलेंडर का नाम सुने हैं ना, सिलेंडर का जो नॉर्मल हमारे और आपके घर में होता है, इससे गैस जलता है, उसी को आप यहाँ पे राइट सर्कुलर सिलेंडर मानिए, ठीक है। वही उसी टाइप का वही है, वही होता ही है, ठीक है। जनरली हम उसी को बोलते हैं, बट एक और क्राइटेरिया होती है नाइन्टी डिग्री वाली, ठीक है। तो नॉर्मली आप अभी उसी को ही क्या मानिए, सिलेंडर मानिए, ठीक है। देखिए बोला है अब Find the volume of right circular cylinder if the radius of the base, यानी कि आप नीचे देखे होंगे कभी भी सिलेंडर होता है तो नीचे गोल टाइप का होता है, जिसमें मतलब वो सिलेंडर खड़ा होता है वो नीचे क्या होता है, नीचे गोल सा उसका सतह होता है, ठीक है। तो बोला है उसका जो बेस होता है उसी को बोले हैं बेस। तो बेस का जो, वो जो बेस का रेडियस है, रेडियस क्या है उसका सेवन है, ठीक है, और फिफ्टीन सेंटीमीटर क्या है उसका टोटल हाइट है। तो अब देखिए अगर ऐसा क्वेश्चन करना है तो ऐसे क्वेश्चन में हमेशा आप याद रखिएगा, ऐसे क्वेश्चन में हमेशा फॉर्मुलेटिक क्वेश्चन होता है। मतलब इन सब क्वेश्चन में अगर आपको फॉर्मूला याद है तो समझिए आप राजा हैं, ठीक है ना। तो आप हमेशा याद रख लीजिएगा मेरी एक बात कि फॉर्म मतलब volume of the right circular cylinder और वॉल्यूम ऑफ the cylinder क्या होता है, याद रखिएगा पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। ये बात आप याद रखिएगा। इसका प्रूविंग भी होता है, अगर आप प्रूविंग चाहेंगे तो मैं प्रूविंग पे एक नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा, बट अभी चूंकि हम लोग Sainik School के क्रम में लगातार वीडियो बना रहे हैं तो अभी तो थोड़ा मुश्किल है, ठीक है। Sainik School पेपर बन हो जाने के बाद मैं प्रूविंग पे आपका वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो देखिए बोला पाई स्क्वायर एच, हमेशा याद रखिएगा वो क्या होता है पाई स्क्वायर एच। ये वी मतलब समझ रहे हैं, ये volume of right circular cylinder या फिर वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर क्या होता है पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है, पाई आर स्क्वायर एच। अब देखिए इसी फॉर्मूले पुट कीजिए, क्या दिक्कत आ रही है। तो वॉल्यूम इज इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारा, पाई मतलब twenty two upon seven R square, radius हमको कितना दिया हुआ है भाई सेवन दिया हुआ है, यानी कि सेवन इंटू सेवन, और हमारा एच कितना है फिफ्टीन, सिंपली हो गया काम। हमारा एच कितना है फिफ्टीन। अब एक सेवन सिक्स सेवन एक सेवन सिक्स सेवन क्या हो गया कैंसिल आउट। अब इन इन सब का जब आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा आंसर कितना आएगा टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड टेन, ठीक है, हमारा आंसर आ जाएगा टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड टेन। अब आते हैं देखते हैं, लेकिन एक बात याद रखिएगा, हाँ ये आपको बताना था इसलिए मैं ऑप्शन इस टाइप का रखा हूँ। देखिए एक में आया है, अब देखिए जैसे आंसर आता है हम लोग थोड़ा उत्सुक हो जाते हैं, ठीक है ना, अरे बाप रे आंसर आ गया, ठीक है। तो आंसर आने के बाद फटाक से पहले मार देंगे, नहीं, आपको याद रखना है कभी भी वॉल्यूम का जो यूनिट होता है वो क्यूबिक यूनिट होता है। देखिए यहाँ पे बस सेंटीमीटर दिया है, नहीं ऐसा नहीं होगा, हमेशा वॉल्यूम का यूनिट क्या होता है क्यूबिक। हमेशा जो उसका यूनिट आएगा सेंटीमीटर, मीटर या फिर कुछ भी किलोमीटर, वो हमेशा क्यूब में रहेगा, ठीक ना। तो ये हमेशा राइट आंसर होगा, आपको हमेशा याद रखना है ये चीज़, ये चीज़ तो आपको दिमाग में बैठा रखना है। अगर वॉल्यूम होगा तो हमेशा यूनिट क्या होगा क्यूबिक होगा, अगर एरिया होगा तो यूनिट क्या होगा स्क्वायरिक यूनिट होगा, ठीक है। तो अब हम इसी के बाद मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बट ये वाला फॉर्मूला तो आप लोग नहीं बोलेंगे ना, volume of the right circular cylinder या फिर वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर क्या होता है पाई आर स्क्वायर एच। अगर आपको फॉर्मूला पता है ना तो समझिए कुछ नहीं, आपको फॉर्मूला बस इतना समझिए, इस टाइम आपको फॉर्मूला रट लेना है, ठीक है, किसी भी कीमत पे आप फॉर्मूले को रट लीजिए, ठीक है। तो अब हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब ये वाला क्वेश्चन भी मैंने जान करके फॉर्मुलेटिक रखा है। ये जो फॉर्मुलेटिक क्वेश्चन है मैंने सब को मतलब लगभग क्लास नाइन के लिए रखे हैं। क्लास नाइन के रखने का मेरा मकसद ये था कि पेपर में हर बार दो तीन चार फॉर्मुलेटिक क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ मैं अपनी मतलब हर वीडियो से मैं दो तीन क्वेश्चन रखता हूँ फॉर्मुलेटिक, ताकि अगर क्वेश्चन लड़े भी तो आपको फॉर्मूला याद रहे, ठीक है। अब देखिए क्या बोला है, बोला है हेमिस्फेरिकल बॉल। अब बाप रे बाप, हेमिस्फेयर क्या होता है समझिए। हेमिस्फेयर के पहले हम स्फेयर समझते हैं। स्फेयर आपको पता होगा, बॉल से आप खेलते हैं ना क्रिकेट बॉल, तो क्रिकेट का जो बॉल है वो क्या है, स्फीयर है, पूरा स्फीयर है, ठीक है। अब हेमिस्फीयर क्या है, अपने क्रिकेट के बॉल को लीजिए और चाकू से आधा आधा बिल्कुल काट दीजिए, तो जैसे पूरा रहेगा तो क्या रहेगा, स्फीयर रहेगा, और वही जब आधा बचेगा ऐसे, वही जब ऐसे आधा बचेगा बस आधा, तो क्या हो जाएगा, ये हेमिस्फीयर हो जाएगा, ठीक है। तो वही बोला यहाँ पे हेमिस्फीयर का मतलब वही है, ठीक है। बोला hemispherical ball has inner diameter 11.2 centimetre, find the volume of milk it can hold. यानी कि अब बताइए कि वॉल्यूम कितना वो मतलब उसके अंदर वो हम कितना ज़्यादा वो क्या मिल्क जो है हम स्टोर कर सकते हैं। मिल्क स्टोर करना मतलब कि अब देखिए थोड़ा वॉल्यूम के बारे में दो शब्द आपको बता दूं। वॉल्यूम का मतलब हमेशा दो चीज़ याद रखिएगा, किसी भी चीज़ का वॉल्यूम मतलब पहली चीज़ तो होती है, पहला चीज़ तो आपका मतलब ये हो जाएगा कि वो कितना जगह घेरेगा। जस्ट फॉर एग्जांपल एक बोतल की वॉल्यूम कितनी होती है, तो जनरल सी बात है भैया, अब बोतल जितना जगह घेरेगा वो उसका क्या हो जाएगा, वो उसका वॉल्यूम हो जाएगा, ठीक है। और दूसरी बात, दूसरा वॉल्यूम क्या होता है, वो उस अपने अंदर कितना मतलब पानी, कितना दूध अपने अंदर इकट्ठा करेगा, वो उसका क्या हो जाएगा, वॉल्यूम हो जाएगा। अब थोड़ा समझिएगा, अब मान लीजिए एक बोतल है जो कि इतना जगह मतलब क्या करता है, ये एक वेजल है जो कि इतना जगह क्या करता है, घेरता है, ठीक है। तो जनरल सी बात है भाई, जितना जगह घेरेगा उतना ही ना भाई अपने अंदर मिल्क स्टोर करेगा। तो वॉल्यूम क्या होता है, दो चीज़ आप वॉल्यूम से याद रखिएगा, पहला तो ये कि अपने अंदर कितना पानी, कितना वाटर, कितना क्या स्टोर कर सकता है, और दूसरा बात मैंने आपको क्या बताया, दूसरा ये कि वॉल्यूम मतलब कितना जगह वो चीज़ घेरेगी, ठीक है। तो हेमिस्फेरिकल बॉल है और क्या बोला है, उसका डायमीटर हमको कितना दिया हुआ है, डायमीटर हमको दिया हुआ है इलेवन पॉइंट, एक सेकेंड हम चेक कर लेते हैं, सॉरी एक सेकेंड मैं भूल गया, 11.2, ठीक है। हमको डायमीटर दिया हुआ है 11.2। देखिए हम एक सेकेंड पूरा उसको क्लियर करते हैं। देखिए हमको 11.2 दिया हुआ है, ठीक है ना, हमको डी देखिए 11.2 दिया हुआ है। अब फॉर्मूला आप याद रख लीजिए, फॉर्मूला क्या होता है, हेमिस्फीयर के वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है, ये हमेशा याद रखिएगा। हेमिस्फीयर के वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है टू बाई थ्री, हमेशा याद रखिएगा two by three pi r cube. इस हेमिस्फीयर का क्या होता है, two by three pi r cube. अब इससे आपको दो मैं आपको फॉर्मूला याद कराऊंगा। देखिए मैंने क्या बताया, हेमिस्फीयर का क्या होता है, two by three pi r cube, मैंने आपको बताया ना। और एक बात, अब भाई हेमिस्फीयर है, हेमिस्फीयर क्या होता है, स्फीयर का आधा होता है, ठीक है। तो हेमिस्फीयर का जब इतना है तो स्फीयर का जनरल सी बात है भाई इसका दुगुना होगा, तो मल्टीप्लाई बाई टू कर देंगे तो टू इंटू टू क्या हो जाएगा, फोर। तो हेम पूरा फुल स्फीयर का क्या हो जाएगा, four by three pi r cube. तो एक फॉर्मूले से आपको दो याद हो गया, याद हुआ कि नहीं हुआ। पहला तो हेमिस्फीयर का two by three pi r cube, दूसरा स्फीयर का कितना हो गया हमारा, स्फीयर का four by three pi r cube, ठीक है। तो अब इसके बाद देखिए सॉल्व करते हैं। हमको डायमीटर हमको दिया हुआ है इलेवन पॉइंट टू, लेकिन फॉर्मूले में कहीं भी डायमीटर नहीं दिया है। अब देखें फॉर्मूला क्या है हमारा, two by three pi r cube. हमको जिक्र की गई है आर की, आर मतलब रेडियस, और रेडियस कभी भी डायमीटर का आधा होता है। ज़िंदगी भर मेरी एक बात याद रखिएगा कि रेडियस क्या होता है, डायमीटर का क्या होता है, आधा होता है। तो 11.2 का जब हम हाफ निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, 5.6। जब हम 2 से कट करेंगे तो क्या आएगा हमारा, 5.6, ठीक है। ये बात याद हो गई 5.6 वाली। अब देखिए अब वॉल्यूम जनरल हमसे निकल जाएगा। वॉल्यूम क्या मैं आपको बताया, two by three pi r cube, ठीक है, बताया कि नहीं बताया, तो two by three पाई का मान हम ट्वेंटी टू बाई सेवन रखेंगे और R cube two by three pi r cube, r cube में हम क्या करेंगे five point six into five point six into five point six रख देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। अब देखिए, अब इसके जो इस मतलब जब पूरा कैलकुलेशन कर लेंगे तो हमारा आंसर कितना आएगा, हमारा आंसर आएगा three sixty seven point nine six, इस हमारा आंसर आएगा। जब उसको सॉल्व कर लेंगे ना तो आएगा three sixty seven point nine six centimetre cube. लेकिन एक बात याद रखिएगा भाई, हमसे क्या पूछा है, कितना मिल्क स्टोर कर सकता है, तो मिल्क को हम सेंटीमीटर क्यूब में नहीं रखेंगे, मिल्क को हम मिलीलीटर या लीटर में रखते हैं। आप समझिए कैसे, हमेशा एक बात याद रखिएगा, one centi cube is equal to होता है one M L, one millilitre. तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कितना सेंटीमीटर क्यूब है, अब एक सेंटीमीटर क्यूब में एक मिलीलीटर, तो three sixty seven point nine six centimetre cube में three sixty seven point nine six millilitre, ठीक है। तो देखिए हमेशा एक बात, इससे दो चीज़ आपको याद हो गया। पहला बात तो ये कि एक सेंटीमीटर क्यूब में कितना होता है, एक सेंटीमीटर हमें एक सेंटीमीटर क्यूब में हमारा एक मिलीलीटर होता है। तो हालांकि यहाँ पे कोई ऑप्शन मिलीलीटर से संबंधित मैंने जानबूझकर नहीं रखा है, हालांकि जिस पेपर से मैंने लिया उसमें मिलीलीटर वाला ऑप्शन था, बट मैंने नहीं रखा क्योंकि आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो हमेशा आप इसे याद रख लीजिएगा, one centimetre cube is equal to one M L, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मिलीलीटर में आंसर आता तो कितना आता, three sixty seven point nine six millilitre. Millilitre cube नहीं आता, हमेशा याद रखिएगा मिलीलीटर क्यूब नहीं आता, वो सेंटीमीटर क्यूब आता है। वन हमेशा देखिए one centimetre cube is equal to one millilitre होता है, ठीक है। तो ये बात अपने दिमाग में आप बैठा लीजिएगा, ठीक है। तो हेमिस्फेरिकल बॉल का हमको क्या याद हो गया, इसका वॉल्यूम क्या होता है हेमिस्फीयर का, two by three pi r cube, और वहीं स्फीयर का पूछेगा तो स्फीयर का डबल कर देंगे तो four by three pi r cube, ठीक है। तो अब हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब देखिए ये वाला क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन है, और लास्ट क्वेश्चन के पहले भाई मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। क्यों? क्योंकि हम लोग Sainik school, Navodaya Vidyalaya, C H S, इन सब के लिए हम लोग लगातार प्रिपरेशन करा रहे हैं, लगातार इस टाइम Sainik school के लिए हम लोग वीडियोस पे वीडियोस डाल रहे हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिए ताकि आपको कोई भी अपडेट मिस ना हो और आप सभी वीडियोज़ हमारी देख लें और आपको परीक्षा में बहुत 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 ज़्यादा हेल्प हो, ठीक है। तो देखिए बोला है there is a room, मतलब यहाँ पे एक रूम है, आपको जनरल पता होगा कि रूम आप देखेंगे जैसे हम लोग का रूम, मेरा रूम, आपका रूम, सबका रूम एक टाइप का होता है, वो क्यूबॉइड होता है, ठीक है। बोल रहा है उसका जो डायमेंशन है, डायमेंशन समझिए यहाँ पे एक सेकंड, डायमेंशन बोल रहा है सेवन मीटर, यानी कि उसका लंबाई सेवन मीटर, चौड़ाई फोर मीटर और ऊंचाई फोर मीटर है, ठीक है ना। कोई भी रूम है जो सात मीटर लंबा, फोर मीटर ऊंचा और फोर मीटर क्या है, चौड़ा है, ठीक है। अब बोल रहा है find the length of longest stick that can be put in that room, मतलब कि एक लॉन्गेस्ट स्टिक कितनी होगी, मतलब कितनी बड़ी एक लॉन्गेस्ट स्टिक उसमें पुट की जा सकती है। मतलब ना जैसे आप समझिए, जैसे मान लीजिए आपका एक रूम है, ठीक है, तो आपके रूम में कितना बड़ा छड़ पुट किया जा सकता है। तो आप हमेशा याद रखिएगा आपका छत है, ठीक है, जैसे सपोज मान लीजिए ये आपका छत है, ठीक है, और ये आपका क्या है, ये आपका नीचे ज़मीन है, मतलब फर्श है, ठीक है ना, इस पर आप चलते हैं, इमेजिन कीजिए बस। तो छत का ये वाला कोना और आपके जो आप फर्श जिस पर चलते हैं उसका ये वाला कोना, ये क्या होता है, ये डायगोनली टाइप का होता है, ठीक है ना। और इतने में ही क्या होगी, सबसे बड़ी छड़ रखी जाती है, ठीक है ना, सबसे बड़ी स्टिक इतने में ही रखी जाती है। तो अगर कभी भी ज़िंदगी में ऐसा क्वेश्चन आए क्योंकि ऐसा क्वेश्चन बहुत आता है, कितनी लंबी छड़ रख देंगे, कितनी लंबी स्केल रख देंगे, कितना लंबा रॉड रख देंगे। तो हमेशा याद रखिएगा एक फार्मूला अपनी ज़िंदगी में, रूट में एल का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस एच का स्क्वायर, काम खत्म हो जाएगा। बस यही फार्मूला अप्लाई करना है आपको रूट में। इसका एक डेरिवेशन है, इसका डेरिवेशन पाइथागोरस थ्योरम को हम मतलब साथ लेके इसका डेरिवेशन कर देते हैं, तो वो भी इजी है, बहुत ज़्यादा कोई हार्ड नहीं है, ठीक है ना। बस उसमें पाइथागोरस थ्योरम आपको लगाना पड़ेगा और कुछ नहीं है, ठीक है। बट मैं आपको यही बोलूँगा कि रूट में L square plus B square plus H square learn कर लीजिए, काम खत्म। तो आइए पुट करके भी देख लेते हैं क्या दिक्कत है। देखिए बोल रहा है रूट में, हम रूट में रखेंगे एल का स्क्वायर यानी सेवन का स्क्वायर मतलब फोर्टी नाइन, ठीक है। अब उसके बाद बोला है फोर का स्क्वायर मतलब सोलह और इस फोर का स्क्वायर मतलब सोलह, और इन तीनों को जोड़ेंगे तो हमारा आता है रूट में एट्टी वन, ठीक है। इन तीनों को जोड़ने के बाद हमारा आएगा रूट में एट्टी वन और इसका हमारा आंसर आएगा नाइन, ठीक है। तो नाइन मीटर, ठीक है ना, नाइन मीटर यानी नाइन मीटर लंबी छड़ उसमें क्या की जा सकती है, पुट की जा सकती है। तो गाइस वीडियो बहुत लंबी हो गई है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बट एक बात याद रखिए गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। कोई वीडियो चाहिए तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, बट चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तभी आपको अपडेट मिलेगी। और होप करता हूं कि मैं आप Sainik School में जरूर पास होंगे। तो ऑल the best guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।